हेलो गाइस, आज हम पढ़ेंगे Association और इसके कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स। इसमें हमें पहले देखना है डेफिनेशन क्या है Association की। Association may be defined as group of people working for a common goal. Association क्या होता है? बेसिकली ये एक ग्रुप होता है पीपल का जो वर्क करते हैं फॉर ए कॉमन गोल, एक ही गोल के लिए ये वर्क करते हैं। अब है इसकी कुछ डेफिनेशंस दी है कुछ सोशियोलॉजिस्ट ने। इसमें पहला है मैकलेवर एंड पेज, इन्होंने क्या बताया है, an association is a group organiser for the pursuit of an interest और group of interest in common. इन्होंने क्या बताया है, Association क्या होता है, ग्रुप ऑर्गेनाइजर, ये एक ऑर्गेनाइजर ग्रुप होता है for the pursuit of an interest, मतलब किसी इंटरेस्ट के लिए, किसी काम के लिए होता है, और group of interest in common, और ये एक ग्रुप होता है जिनके इंटरेस्ट कॉमन होते हैं, मतलब जो एक ही गोल के लिए काम करते हैं। According to uh, Bogardus, uh, association is uh, usually working together or people to achieve a same purpose or goal. Bogardus ने क्या बताया है, association is usually working together, मतलब इसमें जो uh, लोग होते हैं वो वर्क करते हैं टुगेदर और people to achieve same purpose, और इसमें वो लोग होते हैं जिनका सेम पर्पस होता है, सेम गोल होता है। तो ये थे कुछ डेफिनेशंस ऑफ Association। अब है इसके कैरेक्टरिस्टिक्स। इसमें पहला कैरेक्टरिस्टिक है group of people is necessary for association, मतलब जब एक ग्रुप होगा पीपल का तो ही Association बन सकती है। दूसरा है देयर is voluntary membership, मतलब इसमें जो मेंबर्स है वो अपनी मर्ज़ी से uh, जुड़ सकते हैं विथ ए ग्रुप। तीसरा है they have common goal, मतलब इसमें जो लोग होते हैं उनका एक कॉमन गोल होता है, कॉमन गोल के लिए वो काम करते हैं। अनदर फ्यूचर इज़, वो भी आप ऐड कर सकते हो। इसमें रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं, आ, मतलब अगर आप किसी कंपनी में काम करते हो तो आपको आ, उनके रूल्स एंड रेगुलेशंस फॉलो करने पड़ते हैं। तो ये है rules and regulations. Next is it is based on cooperation, मतलब Association में जो लोग होते हैं उन वो uh, एक दूसरे के साथ कोऑपरेट करते हैं। Next point is it is pre planned, मतलब जो ये Association होती है ये प्री प्लानड होती है, मतलब ये सडनली स्टार्ट नहीं होती है, आ, आ, ये हम पहले ही प्लानिंग करते हैं फिर Association बनती है।
Last point is it is temporary relationship. मतलब जो ये Association होती है ये टेम्पोररी रिलेशनशिप होती है, ये परमानेंट नहीं होती है। मतलब जब एक गोल कंप्लीट होता है तो फिर जो ये रिलेशनशिप होती है ये ख़त्म हो जाती है। जैसे कि एग्जांपल है बिज़नेस Association, इसमें जब तक डील रहती है लो, दो लोगों के दरमियान जब तक डील रहती है तब तक Association होती है। फिर जब इनका गोल और पर्पस कंप्लीट होता है तो जो ये Association है वो ख़त्म हो जाती है। तो ये था Association and its characteristics.